हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back once again to our YouTube channel. So my dear student, ONGC का हम लोग expected cut off release कर रहे हैं state wise one by one करके। सभी स्टेट का हम लोग गूगल फॉर्म के रिस्पॉन्स के बेसिस पे आप लोग के लिए expected cut off बनाया जा रहा है। तो अभी झारखंड का बारी है, तो झारखंड स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हो एंड आपने Ongc का एग्जाम दिया है तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पार्टिसिपेट करो। आप लोग सभी आके गूगल फॉर्म को फिलअप करिए। On the basis of that मैं आप लोग के लिए एक दो दिन में expected cut off बता दूंगा, राइट। तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ क्या क्या फिलअप करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ongc recruitment vote for expected cut off state wise. अभी तक मैं बात करूँ तो हम लोग शायद नाइन स्टेट हो गया, नौ स्टेट का हम लोग रिस्पॉन्स की जो है उसके बेसिस पे तीन स्टेट का अभी तक कटअप में रिलीज कर भी दिया हूं एंड नाइन स्टेट का अभी तक वीडियो बना दिया गया है एंड अच्छा खासा सबका जो रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है गूगल फॉर्म के थ्रू। तो आप लोग भी पार्टिसिपेट करो अगर आप झारखंड से बिलोंग करते हो तो। बहुत सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट करते हैं कि सर मेरा इतना नंबर आया, मेरा डीबी के लिए होगा या नहीं होगा, मेरा कैटेगरी ये है, शिफ्ट मेरा ये था, या फिर बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम व्हाट्सअप करता है। तो बेटर उससे अच्छा है कि आप लोग गूगल फॉर्म में फिलअप करो ताकि सभी बच्चों को पता चल पाए कि कितना कटअप जा सकता है। और ट्राई कीजिएगा रियल एंड ऑथेंटिक जो स्कोर जो आपका आ रहा है answer key के बाद, यानी रिस्पॉन्स की के बाद, वही आप फिलअप करना ताकि आप लोग को एक रियल जो है expected cut off पता चले। एंड उसके अलावे शिफ्ट, जिस भी स्टेट आप शिफ्ट में एग्जाम दियो, फर्स्ट में या सेकंड में या थर्ड में, उसको भी फिलअप करिएगा ताकि लेवल पता चले कि फर्स्ट शिफ्ट टफ था या सेकंड था या फिर थर्ड था, उसी बेसिस पे मीडियम और लो शिफ्ट कौन सा था, उस बेसिस पे आपको नॉर्मलाइजेशन भी देखने को मिलेगा। देखो क्या क्या फिल करना है, तो गूगल फॉर्म के थ्रू आपको फिल करना है। गूगल फॉर्म का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, फिर कमेंट में पिन कर दिया जाएगा फर्स्ट कमेंट, वहां से जाना, उसको क्लिक करना, गूगल फॉर्म का पूरा डाटा खुल जाएगा, उसमें अपना नाम फिलअप करना है। अगर मोबाइल नंबर मांगा जाए तो मोबाइल नंबर फिल कर दीजिएगा। Then अपना स्टेट, जैसे झारखंड से बिलोंग करते हो तो झारखंड स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। Then अपना शिफ्ट, फर्स्ट में या सेकंड में या थर्ड में, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उस से पता चलेगा कि किस शिफ्ट में ज़्यादा नंबर आ रहा है, it means वो जो आपका ईजी था, जिस शिफ्ट में कम नंबर ला रहा है वो नहीं टफ था, तो आपको ही पता चलेगा क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होगा। तो अगर आपका नंबर कम आ रहा है एंड उस शिफ्ट में हो जिसमें सबका नंबर कम आ रहा है, it means normalisation होकर नंबर आपका बढ़ेगा। समझ आया कि नहीं? चलिए, तो शिफ्ट सिलेक्ट करना है, कैटेगरी, आप जनरल से हो, एसटी से हो, बीसी से हो, या फिर आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो वो आपको फिलअप करना है। और finally your score, your score जो रिस्पॉन्स की यानी answer key के अकॉर्डिंग जो आपका स्कोर आ रहा है ऑथेंटिक स्कोर, उसको आपको यहाँ पर फिलअप करना है। On the basis of that within two days के अंदर मैं आप लोग को expected cut off बता दूंगा। मैं बता दे रहा हूँ, जैसे मैंने कहा दो दिन के बाद, क्यों? क्योंकि कल के डेट पे ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त पे एक Ongc का जो है वो एग्जाम होना बाकी है। याद होगा कुछ दिन पहले एडमिट कार्ड रिलीज किया गया था Ongc के द्वारा 20 अगस्त, 21 अगस्त और 27 अगस्त को। तो 20 और 21 का एग्जाम हो भी गया, रिस्पॉन्स की कल आ भी चुका है, राइट, answer key आ भी चुका है। लेकिन हाँ 27 अभी तक आया ही नहीं है, यानी कल होगा तो कल एक एग्जाम होने वाला है Ongc का, लास्ट जो होने वाला है।
उसके बाद एक दो दिन के बाद, एक दिन के बाद उसका भी रिस्पॉन्स की आ जाएगा और देन मैं आप लोग को लिए बता दूंगा ये expected cut off. मतलब आप बोल सकते हो कि सर सत्ताईस को एग्जाम होगा, अट्ठाईस में आ जाएगा, मतलब उनतीस या तीस को, तीस अगस्त को मैं आप लोग को expected cut off का रिजल्ट जो फाइनल गूगल फॉर्म के थ्रू मैं लाने वाला हूँ वो आपको पता चल जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे तक शेयर करिए, बिकॉज मान लो पचास या साठ बच्चे का रिस्पॉन्स आया तो उस बेसिस में मैं प्रिडिक्ट नहीं कर पाऊंगा कि कितना कट ऑफ जा रहा है category wise, shift wise, right. तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे तो शेयर करो, सबको बोलो। अगर आप झारखंड से बिलोंग करते हो तो हर व्हाट्सअप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करो और सबको बोलो कि इसमें पार्टिसिपेट करने, सब गूगल फॉर्म को भरने के लिए बोलिए, आप सिखाइए, ताकि ज़्यादा बच्चा का रिस्पॉन्स मुझे मिलेगा और उस बेसिस में मैं आप लोग को expected cut off एक अच्छा दे सकूंगा। समझ आया कि नहीं? तो चलिए डियर स्टूडेंट, हम लोग मिलते हैं expected cut off का फाइनल रिजल्ट लेके। तब तक के लिए good bye and God bless you all.